हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की सुर कमाल की वीडियो में। Guys, जैसे कि आप सभी जानते हो कि driving licence ऑनलाइन करना, बनवाना सब लोगों के लिए काफ़ी टफ डील होता है, क्योंकि अधिकतर जो हमारे देश की भोली वाली जनता है वो अपने आर्ट नज़दीकी आरटीओ ऑफिस जाती है और वहाँ पर दलालों से बीच में फंस करके उनको ज़्यादा पैसे दे देती है और कहीं ना कहीं उनके साथ में ये गलत चीज़ें होती हैं। तो ऐसे में दोस्तों, पिछली वीडियो में हमने जाना था कि कैसे आप घर बैठे ऑनलाइन अपने driving licence बनवा सकते हो और उसका एग्जाम भी आप घर बैठे ही दे सकते हो, और वो भी तीन, सिर्फ तीन सौ पचास रुपये में। और मैंने हर स्टेट का बताया था कि कैसे आप पर्टिकुलर स्टेट का, अगर आप भारत के किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो तो कैसे आप अपने driving licence बनवा सकते हो। तो बेसिकली उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप नए हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर क्लिक करके उस वीडियो को देखिएगा, उसमें मैंने पूरे विस्तार से बता रखा है कैसे आप driving licence लर्नर बनवा सकते हो। सो, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर आपके पास लर्नर है, उस वीडियो को देख करके आप लर्नर अप्लाई करिएगा, उसके एक महीने के बाद में आपको परमानेंट अप्लाई करना होता है। सो, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे आप Permanent Driving Licence की ऑनलाइन कर सकते हो और आरटीओ जाकर के आप कैसे एग्जाम दोगे, बिल्कुल प्रॉपर पूरी प्रोसेस बताऊंगा आपको, और वो भी स्टेप बाय स्टेप। और अच्छे से मैंने इसमें आपको ब्रीफ करने वाला हूँ, बिल्कुल ए टू जेड इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, कितने रुपए की यहाँ पर फीस करती है परमानेंट के लिए, और कैसे आप आरटीओ में जाकर के अपना एग्जाम क्लियर करोगे, और फाइनली जो एग्जाम क्लियर करने के बाद आपका Driving Licence कैसे और किस तरह से आपके घर पर आ जाएगा। अगर घर पर नहीं आता तो कैसे आप उसको यूज़ करके जो चालान से बच सकते हो। तो आइए दोस्तों, स्टेप बाय स्टेप जानते हैं कैसे आप अपना Permanent Driving Licence online करके अपने घर तक मंगा सकते हो। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आलम और आप देख रहे हैं technical fastway YouTube channel. अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि हम यहाँ पर इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियो लाते रहते हैं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप Permanent Driving Licence online करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको यहाँ पर वेबसाइट पर आना है Parivahan dot G O V dot in. Basically इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पर आ जाओगे। तो इस पर आने के बाद में आपको सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करना है ऑनलाइन सर्विसेज। अगर आप मोबाइल पर कर रहे हैं तो मोबाइल पर सिंपली आपको टच करना है, और अगर पीसी में कर रहे हैं तो ये इंस्ट्रक्शन फॉलो करना है जैसे कि मैं कर रहा हूँ। तो आपको यहाँ आने के बाद में आपको सीधे यहाँ पर आना है driving licence रिलेटेड सर्विसेज। तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद में आप इंडिया के जिस भी स्टेट से बिलोंग करते हैं वहाँ सिंपली आपको अपना स्टेट यहाँ पर लिखना है और सेलेक्ट करना है, और यहाँ पर आपके स्टेट का नाम आ जाएगा। आपको सिंपली क्लिक करना है तो आपके जो स्टेट के पर्टिकुलर वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलेंगे, तो मैं आपको थोड़ा सा इनके बारे में समझा देता हूँ। जैसे अगर आप लर्नर लाइसेंस बनवाना चाह रहे हैं तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है अप्लाई फॉर लर्नर लाइसेंस। लेकिन यहाँ पर हम जो करेंगे वो Permanent Driving Licence के लिए अप्लाई करेंगे, तो हम सिंपली सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो सबसे पहले आपके सामने इस तरह का कुछ इंटरफेस आएगा, तो आपको इसको यहाँ पर क्लिक करके इसको क्लोज कर देना है। एंड यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है अप्लाई फॉर Driving Licence. इस पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शंस आ जाएंगे, जैसे कि यहाँ पर सेवन स्टेप को फॉलो करेंगे आप तो आपका जो Driving Licence है वो ऑनलाइन हो जाएगा। तो इन्हीं सेवन स्टेप को हम स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे, तो आप एक बार इनको अच्छे से देख लीजिएगा। एंड देखने के बाद में आपको सिंपली यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। वीडियो के आगे हम ये भी जानेंगे कि इसके परमानेंट को ऑनलाइन करने में कितनी फीस लगती है और इसमें कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे सब कुछ विस्तार से जानेंगे। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर इस तरह का ऑप्शन आएंगे, तो आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलेंगे, holder learner licence, holding foreign DL या होल्डिंग डिफेंस लाइसेंस। तो हम यहाँ पर लर्नर लाइसेंस है हमारे पास में, उसी से हम परमानेंट बनाने वाले हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपना लर्नर लाइसेंस नंबर डालना है और डेट ऑफ बर्थ आप यहाँ पर डालेंगे, सिंपली ओके पर क्लिक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पर सारी चीज़ें ये फिल कर लेते हैं। ओके पर क्लिक करने के बाद में आपके driving licence की सारी डिटेल यहाँ पर शो होने लगेगी, जो कि आपने जब एप्लीकेशन फिल किया था वो सारी डिटेल जो भी डाली थी वो आपको यहाँ पर शो होने लगेगी। आपको सिंपली स्क्रॉल करके नीचे की तरफ चले जाना है। एंड जैसे आप यहाँ पर आओगे, आने के बाद में आपको यहाँ पर दो ऑप्शन सेलेक्ट मिलेंगे, यानी कि आपने लर्नर लाइसेंस जिस जिस चीज़ का बनवाया था वो आपको यहाँ पर मिलेंगे। तो आपको सिंपली इसको सेलेक्ट करना है एंड इस पर क्लिक करके इस वाले बॉक्स में इसको ले जाना है। तो सिंपली हम इसको इस तरह से ले आते हैं और आपको एक बार अच्छे से अपने सारे डिटेल चेक करनी है जो कि आपने पहले फिल कर रखी थी, यानी कि ऊपर वाली सारी डिटेल दोबारा से चेक करनी है। आपको सारी डिटेल रिव्यू करने के बाद में अगर ठीक है तो आपको सिंपली यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में अगेन ओके पर क्लिक करेंगे एंड अगेन आपको ओके पर क्लिक करना है। इसके बाद में आपके सामने एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप जनरेट होकर के आ जाएगी, तो आपको इसको प्रिंट करके अपने पास रख लेना है। आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। एक बार इसको प्रिंट करने के लिए आपको यहाँ पर आना है प्रिंट एक्नॉलेजमेंट पर, आपको इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने इस तरह का कुछ प्रिंट करने का ऑप्शन आ जाएगा, आपको सिंपली इसको प्रिंट करके अपने पास रख लेना है। उसके बाद में आपको नीचे आना है एंड सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है और यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर आपका जनरेट हो जाएगा और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर आ जाएगी। ये जो कैप्चा कोड आप देख पा रहे हो यहाँ डालना है और सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में गाइस आपके सामने जैसे ही ओके पर क्लिक करोगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको सिंपली स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना है और जैसे आप नीचे की तरफ आओगे तो यहाँ पर आपको फर्स्ट जो स्टेप थी वो कंप्लीट हो जाएगी एंड आपको जो सेकंड स्टेप है उस पर आना है, यानी कि अब आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आपको यहीं पर एक प्रोसीड का बटन है, तो आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है और उसके बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, आपको अगेन ओके पर क्लिक करना है और यहाँ पर अब आप स्टेप बाय स्टेप अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले समझना है कि डॉक्यूमेंट्स कौन-कौन से यहाँ पर मांगे जाते हैं। तो जब आप परमानेंट के लिए अप्लाई करते हो तो दो तरह के डॉक्यूमेंट्स मांगे जाते हैं, एक तो आपका एड्रेस प्रूफ और सेकंड आपका लर्नर लाइसेंस। तो आपको एड्रेस प्रूफ में क्लिक करना है एंड प्रूफ पे जाना है एंड ये जो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं ये एड्रेस प्रूफ के तौर पर आपको यहाँ पर लगा सकते हैं। तो हम सिंपली यहाँ पर आधार कार्ड वाला ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे क्योंकि हम यहाँ पर आधार कार्ड लगाएंगे। आपके पास अगर वोटर आईडी कार्ड है तो आप यहाँ पर वोटर आईडी कार्ड लगा सकते हो या फिर पासपोर्ट है तो पासपोर्ट लगा सकते हो। तो चलिए हम यहाँ पर आधार कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं और उसके बाद में आपको यहाँ पर यू आई डी आई लिख देना है एंड जो भी आपका आधार कार्ड की इशू डेट है वो यहाँ पर आप डालेंगे एंड अपना कॉन्टैक्ट नंबर डालेंगे या फिर यू आई डी आई का यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट नंबर डाल सकते हो। उसके बाद में आपको जहाँ पर भी आपका आधार कार्ड रखा है वहाँ से ब्राउज करके यहाँ पर अटैच करना है। लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि आपकी जो फाइल साइज़ है वो 500 के बी से कम होना चाहिए। अगर इससे कम है तो ही यहाँ पर आप अपलोड कर सकते हो, अगर ज़्यादा ज़्यादा है तो यहाँ पर ये अपलोड नहीं होगा। और जे या फिर पीडीएफ फॉर्मेट में ही होना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ पर ब्राउज करके इसको अपलोड कर देते हैं। जैसे ही आप अपलोड पर क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर दो ऑप्शन आएंगे, कंफर्म और व्यू। सबसे पहले आपको व्यू पर क्लिक करके अपने डॉक्यूमेंट चेक करना है कि हमने जो डॉक्यूमेंट्स अपलोड किया है वो सही है या फिर गलत। तो यहाँ पर आप जैसे ही व्यू पर क्लिक करोगे डाउनलोड हो जाएगा, इस पर क्लिक करके आपको एक बार चेक कर लेना है। तो यहाँ पर जो हमारा डॉक्यूमेंट्स है वो सही है, तो अब हमें यहाँ पर कंफर्म कर देते हैं। इसी तरह से आपका जो फर्स्ट एड्रेस प्रूफ है वो यहाँ पर अपलोड हो जाएगा। अब हमें सेकंड डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, यानी कि लर्नर लाइसेंस। सिंपली इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर लर्नर लाइसेंस क्लिक करेंगे। डॉक्यूमेंट नंबर यानी कि जो भी आपका लर्नर लाइसेंस नंबर है वो डालेंगे और किसके द्वारा इशू किया गया है वो यहाँ पर डालेंगे, इशू डेट डालेंगे और कॉन्टैक्ट नंबर डालेंगे, ब्राउज करके अपलोड कर देंगे एंड सिंपली उसी तरह से जैसे हमने फर्स्ट डॉक्यूमेंट अपलोड किया था इसको भी उसी तरह से अपलोड कर देंगे। एंड जैसे ही आपके यहाँ पर दोनों डॉक्यूमेंट्स अपलोड हो जाते हैं तो आपको यहाँ पर चेक कर लेना है स्टेटस। एंड अगर आपको यहाँ पर ग्रीन टिक नजर आते हैं तो आपको सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करके आगे की तरफ चले जाना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर इस वाले स्टेप पर आओगे तो आपको एक कैप्चा कोड यहाँ पर डालना है, सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो आप अगेन उसी पेज पर आ जाओगे तो आपके यहाँ पर अब देखोगे तो यहाँ पर दो स्टेप कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपको यहाँ पर फीस पेमेंट करने के बाद डीएल लोड करोगे तो आपका जो Permanent Driving Licence है वो सक्सेसफुली ऑनलाइन हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर अब फीस पेमेंट करते हैं। तो उसके लिए आपको अगेन प्रोसीड पर क्लिक करना है एंड उसके बाद में आपके सामने यहाँ पर फीस कैलकुलेट होकर के आ जाएगी, यानी कि एक हज़ार रुपये यहाँ पर आपको पे करना है। अब आपको ये पेमेंट पे करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का गेटवे पर जाना है और ये कैप्चा कोड आप यहाँ पर डालोगे एंड पे नाउ पर क्लिक कर दोगे। उसके बाद में आपके सामने ट्रांजैक्शन आईडी जनरेट होकर के आ जाएगी। तो आपको यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है, प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक करना है एंड उसके बाद में आपको यहाँ पर एसबीआई की नेट बैंकिंग के थ्रू पेमेंट कर सकते हो या फिर कार्ड पेमेंट कर सकते हो। और या, अगर आपके पास में स्टेट बैंक का डेबिट कार्ड है तो आप इस पर क्लिक करोगे और अदर, अदर बैंक का डेबिट कार्ड है तो यहाँ पर करोगे। तो चलिए हम अदर बैंक के डेबिट कार्ड से करते हैं। तो सिंपली इस पर क्लिक करके हम इसका पेमेंट करते हैं। तो यहाँ पर आपके सामने फिर से पेमेंट डिटेल आ जाएगी, तो आपको सिंपली कंफर्म करके आगे की तरफ चले जाना है और अगेन आपको यहाँ पर कंफर्म करना है। और उसके बाद में Guys आपको यहाँ पर अपने पेमेंट का जो भी कार्ड है, बैंक का कार्ड है, वो एटीएम या फिर डेबिट कार्ड है, तो उसकी डिटेल आपको यहाँ पर टाइप करनी है सही सही, जैसे कि card number, expiry date, card holder name, CVV number और यहाँ पर ये जो कैप्चा कोड देख पा रहे हो सही सही यहाँ पर टाइप करना है। और सिंपली पे पर क्लिक करोगे तो आपके मोबाइल पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पर डालोगे तो आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। उसके बाद में Guys जैसे ही आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाता है तो आपको यहाँ पर click here to print receipt पर क्लिक करके अपनी जो पेमेंट स्लिप है उसको प्रिंट कर लेना है, क्योंकि जब भी आप टेस्ट देने के लिए जाओगे तो ये स्लिप वहाँ पर मांगी जाएगी, तो इसलिए इसको प्रिंट करके अपने पास ज़रूर रखिएगा। तो चलिए हमने पेमेंट स्लिप भी प्रिंट कर ली। अब हम सिंपली यहाँ से बैक करते हैं एंड होम पर क्लिक करके होम पर जाते हैं। अब दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पर होम पेज पर आ जाते हो तो हमने पेमेंट तो कर दिया, लेकिन अब बारी आती है हमारी अपॉइंटमेंट बुक करने की। तो सिंपली आपको यहाँ पर आना है अपॉइंटमेंट वाले ऑप्शन पर और सिंपली यहाँ पर डीएल टेस्ट स्लॉट बुकिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करके इसका स्लॉट बुक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिए गए हैं, एप्लीकेशन नंबर के थ्रू या फिर लर्नर लाइसेंस के थ्रू। तो चलिए हम यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर के थ्रू भी कर सकते हैं या फिर लर्नर लाइसेंस के थ्रू भी। तो हमने यहाँ पर सिंपली लर्नर लाइसेंस नंबर पर क्लिक किया और अपना लर्नर लाइसेंस नंबर यहाँ पर डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे और ये जो कैप्चा कोड आप देख पा रहे हो यहाँ पर डाल के सबमिट पर क्लिक कर देंगे।
उसके बाद में गाइस जैसे कि आप क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, तो आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ जाना है एंड आपको यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं motorcycle with gear, light motor vehicle, तो आपको दोनों पर इस तरह से टिक करना है क्योंकि हम दोनों के लिए ही स्लॉट बुक करना चाह रहे हैं। तो इस इस तरह से सेलेक्ट करके आपको प्रोसीड टू बुक पर क्लिक करना है एंड क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, यानी कि कैलेंडर आएगा। तो यहाँ पर आपको तीन तरह की डेट दिखाई दे रही है, तो ग्रीन और एक येलो और एक डार्क। तो ये जो डार्क है ये अभी खाली नहीं है और ये जो ब्लू कलर की दिखाई दे रहे हैं ये हॉलीडे है। तो हमें जो बुक करनी है वो ग्रीन वाली डेट को सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर ग्रीन वाली डेट में जिस भी दिन आप अपना टेस्ट देना चाह रहे हो उस पर क्लिक इस तरह से क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर हम तेरह जुलाई सेलेक्ट करना चाह रहे हैं, सिंपली तेरह पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आपको अब टाइमिंग सेलेक्ट करना है, जिस भी टाइम आप अपना टेस्ट देना चाह रहे हो, जैसे कि दस से बारह चलता है और साढ़े बारह से ढाई बजे तक चलता है और फिर तीन से पाँच चलता है। तो आपको जो भी टाइम पीरियड सेलेक्ट करना है सिंपल उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सीट दिखाई देंगी कि कितनी सीट उस दिन में खाली हैं। तो चलिए दोस्तों हम यहाँ से साढ़े बारह से ढाई करते हैं। तो हम हमने सिंपली बीच वाले ऑप्शन पर इस पर टिक किया। टिक करने के बाद में बुक स्लॉट पर क्लिक करेंगे एंड आपके पास एक सिक्योरिटी कोड जाएगा मोबाइल पर। अगर आप ईमेल पर मंगाना चाहते हो तो सिंपली ईमेल पर भी क्लिक करके मंगा सकते हो। तो वो कोड आपको यहाँ पर टाइप करना है और उसके बाद में सबमिट पर क्लिक कर देना है। और उसके बाद में आपको यहाँ पर सारी डिटेल आ जाएगी आपके अपॉइंटमेंट स्लिप की, तो वो आपको कंफर्म टू स्लॉट बुक पर अगेन क्लिक कर देना है। एंड उसके बाद में आपका जो स्लॉट है वो सक्सेसफुली बुक हो जाएगा। तो आपके सामने इस तरह की एक स्लिप आएगी, तो सिंपली आपको इसको प्रिंट करके अब जब आप आरटीओ जाओगे, अपने आरटीओ ऑफिस जाओगे, तो वहाँ पर एक तो ये अपॉइंटमेंट स्लिप लेकर के जानी है और एक जो पीछे हमने पेमेंट स्लिप निकाली थी वो, और एक अपॉइंटमेंट स्लिप, ये तीनों ही स्लिप लेकर के और अपने जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो लेकर के आपको इस ये जो डेट सेलेक्ट करी है इस डेट पर आपको इस एग्जैक्ट टाइम पर यानी कि एक घंटा पहले वहाँ पर पहुँचना है। और जो भी वहाँ पर ए ए आर टी ओ मिलते हैं वगैरह वगैरह, जो भी आपके ड्राइविंग टेस्ट लेते हैं, तो आपको वहाँ पर उनको दे देना है और वहाँ पर अपने ड्राइविंग टेस्ट देने के बाद घर आ जाना है। और अगर आप उसमें पास हो जाते हो तो आपके पास एक मैसेज आएगा, उसके बाद आपका जो लर्नर लाइसेंस है वो पास हो जाएगा। उसके बाद आप नेट से निकाल सकते हो और कुछ ही दिनों में वो बाई पोस्ट आपके घर पर भी पहुँच जाएगा। तो गाइस यहाँ तक आपने अच्छे से समझ गए होंगे किस तरह से आपको लर्नर लाइसेंस है तो आपको परमानेंट Driving Licence के लिए ऑनलाइन करना है और कैसे आपको आरटीओ जाना है। तो बेसिकली सिंपल स्टेप होते हैं ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के, तो आप इन सिंपल स्टेप को फॉलो करके लर्नर लाइसेंस और ड्राइविंग लाइसेंस दोनों ही बनवा सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपके लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल साबित हुई होगी। अगर वीडियो काफ़ी आपको वैल्यूएबल लगती है आपके लिए और काफ़ी यूजफुल लगती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को आगे अपने दोस्तों से शेयर करिएगा ताकि वो भी इस वीडियो से ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकें और अपने ड्राइविंग लाइसेंस ईजिली आसानी से ऑनलाइन कर सकें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye bye, have a nice day.